When ticket price to a water park are increased in the ratio 11, ratio 12, then the number of daily visitors to the park fall in the ratio 8, ratio 7. If the daily revenues before the increase in ticket price was Rs. 176,000, then find daily revenues after the increase in the ticket price. The price of a water park is increased in the ratio of 11, ratio 12. The price of the park is greater than 8, ratio 7. The price of the price is higher than the number of daily rates. The price of the ticket price is Rs. 1,67,000. Then the price of the ticket price is higher than the number of daily revenues. So, let's talk about the normal, traditional तरीका फिर आपको मिलेगा राइमो मंत्रा राइमो मंत्रा का मतलब होता है question देखा और answer लगाया ऐसा करो गया समझाऊंगा कैसे मैंने question को जैसे पड़ा मुझे answer पता लग गया है तो वह भी बताऊंगा traditional बता देता हूं जो को यह 11 यह 12 11 से 12 हो गया और यहां पर यह था आगंतुकों की संख्या 8 थी और 7 थी भाई इन्हीं का product तो revenue को करेस्पॉंड करेगा यह है आपके ticket price यह आपका है आगंतुकों की संख्या इनका product देता है राज्यस्व यहां पर 88 है sir और यहां पर यह value कितनी आ रही है 84 यहां पर आप देख कर रहा था 1,76,000 को इसके साथ पता है decrease हो रहा है decrease होते ही मुझे मालूम है कि यह answer नहीं होगा यह answer नहीं होगा अब कम हो रहा है तो पहला और तीसरा answer नहीं हो सकता है ठीक है अब यहां पर देखो यह 1,76,000 हो गया अब मुझे क्या करना है 4 पार्ट निकाल के minus कर देना है 4 पार्ट इसका calculate करने जाओ ठीक है तो आपको 88 पार्ट मुझे मालूम है 4 पार्ट निकाला है मुझे 22 से डिवाइड करना पड़ेगा अगर मैं इसको 22 से दोनों साइड डिवाइड करूं 4 पार्ट आ जाएगा ना 22 से आपने डिवाइड के तो कितना आ गया 8,000 इसमें से 8, माइनस कर दो तो वैलू कितनी आ गई 168,000 कोई तकलीव नहीं मुझे समय की बरबादी है क्यों बरबादी है तरह समझों यह दिको क्या हुआ यहां पर कि आपको इतना बस दिमाग में सोचना है कि कैसे मिलेगा टेली रेवनियू दैनिक राजस नंबर आफ पीपल इंटु पर्सेंट बढ़ गया ठीक है एक बटा ग्यारा बढ़ा ना 9.09 पर्सेंट तो यहां को एट रेशियो 7 दिया हुआ यह कम हुआ कितना माइनस नंबाई एट एक कम हुआ एट यह कितना होता है 12.5 परसेंट ठीक है अब आप मुझे पता दू कि 9.09 परसेंट तो टिकेट का राइस बढ़ा है और 12.05 परसेंट आपके लोग गिर गए यह नेट डिक्रीज देगा इंक्रीज देगा सक्सेसिवली आपको सरकर 10 बढ़ा के 10 कम कर देते ना तो भी डिक्रीज आता यहां तो 9 बढ़ा के बारा कम कर रहा हुआ ठीक है प्लस 10 और माइनस 10 कर देल का होता है कोई भी परसेंटेज इससे बढ़ा रहे हो इससे कम कर दो के डिक्रीज होगा नेट तो नेट डिक्रीज होगा लेकिन सर आप मुझे बताओ को डिक्रीज कितना हो सकता है यह देख के लग रहा है कि परसेंटेज काफी आसपास है तो बहुत ज्यादा डिक्रीज नहीं होने तो आप कहोगे कि देखो इनका डाइरेक्ट डिफरेंसी लगबग 3.5% का दे रहा है तो आप कहोगे कि होगा इसी क्या सपस सक्सेसिल में जादा दिमाग नहीं लगाते हैं वो इतना मीनिंग्फुल नहीं है कि बहुत बड़ा परसेंटेज आने वाला है छोटा मोटा परसें सब्सक्राइब करोगे क्योंकि वह एक लाग 6,000 के पास में एक लाग 12,000 पर चलेगे तो आप करो कि वह लगबग कितना कम हो गया कि इतना थोड़े नकम हो जाएगा कि 64,000 की गिरावट आ जाएगी मैंने का थोड़ा मोड़ा परसेंटेज है ना थोड़ा मोड़ा इतना आसान है चीज़ों को सोचना तो आप मुझसे बोलो कि तुम ऐसे करूंगा आप मुसे पूछते हो सर किताब बता दो कौन सी बढ़े सर मैं क्यों नहीं बताता हूं क्योंकि यह चीज़ें किताब में नहीं दिए हुई है अगर इस तरह से किसी किताब ने समझाया हो तो तुरंट वो किताब खरीद लो बस ध्यान रखना कि वो किताब मेरा वीडियो देखे जाने के बाद ने लिखी गई हूं ठीक है तो बस